प्रेंट्स के आप सभी लोग अच्छे होंगे तो देखिए मैं बहुत ही आसान सा बनाई डिजाइन है बिगिनर्स इसको बहुत आसानी से बना सकते हैं इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको 6 के मल्टिपल में फंदे लेने हैं यानि की 6 के गुने में और 6 ही सराइयों का यह डिजाइन ने ठीक है 6 के मल्टिपल में फंदे लेजेगा प्लस दो फंदा एज स्विच का एक्स्टर रखना आगे और पीछे के लिए जो एज का जो फंदा होता है न किनारे का उसके लिए ठीक है और 6 ही सलाइयों का डिजाइन है पूरी 6 पीचे सलाइया आप फुल बाच कर लेजेगा पूरी देख लेजेगा एक भी स्किप मत कीजेगा दरवाइस केबल पेटन है तो समझ में नहीं आएगा ठीक है तो यह जो डिजाइन केबल वाला यसे कि मैं आपको बताई दिया और सिंपल और बेसिक जो केबल बनाते है ना वह वाली केबल बताऊंग यह देखें अब यहां से repeat परने start करेंगे यहां देखें एक फंधा उल्टा बनाएंगे वान दागा पीछे चार फंधा सीधा 1 2 3 4 दागा अपनी तरफ एक फंधा उल्टा अब देखें धागा पीछे ये जो 6 फंदे हमने बनाए एजस से छोड़कर 1 फंदा उल्टा, 4 फंदा सीधा, 1 फंदा उल्टा यही 6 फंदे बार-बार रिपीट करेंगे तो फिर से बनाएंगे देखिए 1 फंदा उल्टा रागा पीछे, 4 फंदा सीधा 1, 2, 3, 4 रागा अपनी तरफ, 1 फंदा उल्टा फिर से रिपीट करेंगे, 1 फंदा उल्टा रागा पीछे, 4 फंदा सीधा 1, 2, 3, 4 रागा अपनी तरफ, 1 फंदा उल्टा एजस स्टिच को सीधा बना लेंगे इस तरह से अब देखिए याप है राग साइट से आगई, यह हमारी सेकेंड रो है पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, धागा पीछे लिखर जाएंगे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ, 4 फंदा उल्टा जो फंदा जैसा दिख रहा है, वैसा ही बनाएंगे धागा पीछे देखेंगा, यह फंदा सीधा दिख रहा है, इसको सीधा बनाएंगे धागा अपनी तरफ देखेंगे, यह फंदा सीधा इसको सीधा बनाएंगे धागा अपनी तरफ, 4 फंदा उल्टा धागा पीछे, 1 फंदा सीधा धागा अपनी तरफ, 1 फंदा उल्टा इसको इसको बना लेंगे, यह दो सलाईयां हमने बना ली, बहुत आसान बहुत सिंपल तरीके से बताया है, बहुत ही आसान है तो अब देखे पैटर्न की थर्ड रो फ्रंट साइड से आ गए अब हुए हम पहला फंदा सिलिप करेंगे नेक्स्ट जो फंदा है वो उल्टा बनाएंगे दागा पीछे चार फंदा सीधा वान तू ती पूर दागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा तो देखिए जैसे हमने ये फर्स्ट रो बनाई थी सेम वैसे ही ये वाली लाइन भी बनेगी थर्ड रो वो वन की तरह बनेगी दागा पीछे चार फंदा सीधा वान तू त्री पूर दागा अपनी तरफ अब देखिए बीच में दो फंदा उल्टा है वैसा ही बनाते हुए सीधा देख रहा तो सीधा बनाएंगे उल्टा देख रहा है तो उल्टा बनाएंगे बस आपको सीधे और उल्टी की पहिचान रना आना चाहिए तीक है इस तरह से ओर अगर आप लुग लिगनर्ज हैं ना तो नो आप ऐलकुल पर फोर्स किया है, यानि कि अगर मैं यहां पर बताती हूँ, तो जब मैं यहां पर YouTube पर वीडियो बना के बताती हूँ न, फिरी होता है यह वीडियो, लेकिन फिर भी लोग इसे देखना पसंद नहीं करते हैं, तरह तरह के suggestions देते हैं, comment करते हैं, अगर वीडियो दस मिनिट का हुआ तो लोग कहेंगे वीडियो छोटा बनाया करो अगर वीडियो आठ मिनिट का हुआ तो लोग कहते हैं वीडियो बड़ा बनाया करो आपने बहुत जल्दी जल्दी बता दिया आपने वह धीरे धीरे बता दिया तो यहां जो मैं फीरी में ड बहुत ब्रीफ से बताब अच्छे ज़िए वह बताया है उसके लिए वह मैंने पेड़ कोर्स बताया है उसको आपको पेड़ लेना होगा अगर आप लोग लेना चाहते है तो बहुत ही जल्दी उसको मैं लॉंच करने वाली हूँ और लिंक मैं आपको अगर आप लोग इंट्रेस्टेट है तो यूकि विंटर्स आने वाले मेरे पास काफी सारे बिगनर के कोर्स के लिए आ रहे हैं मैसिज तो वही करूंगी पहले अब देखें यहां से फोर्थ रो पहला पंदा सिलिप करके धागा पीछे एक पंदा सिलिप यह वाली रो भी पूरी रो टू की तरह बनेगी चार पंदा उल्टा इस तरह से देखें धागा पीछे दो पंदा सिलिप वान तू नागा पीछे चार पंदा उल्टा वान तू दो पंदा सिलिप वान तू धागा अपनी तरफ चार पंदा उल्टा धागा पीछे दो पंदा सिलिप वान तू एक पंदा सिलिप और एक एजस्टेच को उल्टा बनाएगे देखें चार सलाई हैं हमने बना के कंप्लीट की अब हम आगए अपनी फिफ्ट रोपे तो पहला पंदा देखें कैसे सीधा बनाएगे एक पंदा उल्टा बनाएगे अब देखें यहाँ पर क्या करेंगे अब यह जो चार फंदे हैंना सीधने इनको ट्विस्ट करेंगे तो यह चार फंदे पहले मैं इस सलाई पर ले लूँगी मैं तो ऐसे ही करती हूँ अब ये जो starting वाले जो फंदे ये दो वो में back loops, back सलाई से इस तरह से इस सलाई पर ले लोगी और ये इन दोनों को छोड़के आगे से ऐसे फसा के और इनको ऐसे आगे रख लोगी इस तरह से ये देखो ऐसे और इन चारों फंदों को सीधा बनाएंगी दगा अपनी तरफ अब देखिए दो फंदा उल्टा है इनको उल्टा बना लेंगे दगा पीछे देखो चारों को इदर ले लूगी एक बार और मैं आपको बना के बताऊंगी इसको किस तरह से मैं आगे से ये जो पीछे की फंदे इनको आगे लेना है इस तरह से ठीके सलाई पर आगे इन चारों फंदों को ऐसे सीधा बनाना है क्योंकि केवल को हमें इस तरफ मोरना है ये ऐसे धागा अपनी तरफ दो फंदा उल्टा धागा पीछे फेजर ट्विस्ट करें अच्छा मैं चारों फंद इस सलाई पे ले लेती हूँ बरना मैं चाहूँ तो ऐसे भी कर सकते हूँ काफी लोग ऐसे भी बताते हैं लेकिन होता क्या है इस तरह से देखिए ये केबल देखिए अब इस तरफ मुड़ गई आप देख सकते हैं द्रागा अपनी तरफ एक पंदा उल्टा द्रागा पीछे एक पंदा सीधा और फ्रेंड्स आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्रीज अगर आप लोगों ने मेरा जो दूसरा चैनल है मेक अप बाला वीजिट नहीं किया एक बाद जाके देखिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा वहाँ पर मैं डियाइवाइ स्किन केर हेर की एक से लेटिड वीडियो बनाती हूँ और अगर आपकी स्किन में कुभी समस्य दाग धब जाही है आप लोग जैसे मुझे यहां पर सपोर्ट करते हैं वैसे प्लीज वहाँ पर भी सपोर्ट कीजिएगा तो देखिए यहां पर मैंने यह 6 रो पर आ गई एक फंदा सीधा रोस 2 और रो 4 की तरह बनेगी एक फंदा सीधा चार फंदा उल्टा टू, ट्री, पोर धागा पीछे देखिए दो फंदा सीधा है तो इसको सीधा बनाएंगे धागा अपनी तरफ चार फंदा उल्टा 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 बनाएंगे वान, टू, ट्री, पोर धागा पीछे दो फंदा सीधा धागा अपनी तरफ चार फंदा उल्टा 1, 2, 3, 4 धागा पीछे, दो फंदा, एक फंदा सीधा और रेजिस्टिच को उल्टा बना लेंगे इस तरह से तो देखे इस तरह से जो 6 सलाईया मैंने बनाई है आप बस यही बार-बार रिपीट करते हुए जाएंगे इस तरह से यह बनके आएगा यहां देखे मैंने इसको बनाया हुआ है बहुत सुंदर लग रहा है बहुत ही प्यारा इसे आप ट्राइ जरूर कीजेगा जब आप इसे ज्यादा फंदा पर बनाएंगे तो कुछ इस तरह से दिखाई देगा इस तरह से दिखता है आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट में डालिए बच्चों के बड़ों के जैंट, स्वेटर, लेड़ी, स्वेटर, कार्डिगन, स्काफ, मॉफल, कहीं भी डालिए बहुत खुबसुरत बनके आता है एक बार ट्राइ जरूर कीजेगा आपने एक्सपीरेंस मेरे साथ इंस्टा आपको फोलो कर सकते हैं कोई कि काफी लोग मेरा नंबर मंगते हैं तो इंस्टा पर मैसेज कीजिएगा महाँ आपको नंबर दे दूमी इस तरह से देखिए और कॉमेंट करके बताइएगा कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी वीडियो पसंद आगा तो प्लीज मेरे इस वीडियो का लाइक कर दीजिएगा चैनल पर पहली वारा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा बैल बितन प्रैस कर दीजिएगा आल पर जिसे कि मैं जब भी वी निर अलुमी आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगा तो stay connected चैनल के साथ बने रहेगा इस तरह का बहुत अच्छा अच्छा content हने वाला है मेरे चैनल पर तो please miss मत कीचेगा चैनल के साथ बने रहेगा यह देखिए तो चलिए फिर मिलते हैं किसी next वीडियो में वीडियो को share करना बिल्कुल भी न भूलें ठीक है thank you bye bye